आज आपको वसीम रिजवी के भाई का वीडियो दिखाने जा रही हैं जिसमें देखियें उन्होंने किस तरीके से अपने भाई के हिंदु धर्म अपनाने के बाद यह बड़ा बयाद दिया झी, पागल हो गए, मअजनून हो गए है, वो जो समझ माते हैं, वो नमाज, 에रोजा कुछ कर नी न उनको दीन, नvine, इसलाम से कोई मतलब है इसलिए वो इस तरह की बाते बोलते हैं जो दीन और इसलाम से जुड़ा होता है उसके दिल में खाफ होता है वो इस तरह की बाते बोली नहीं सकता और किसी के शारों पर यह सब बाते बोल रहे हैं कौन टोगा रैता हुँ, यहां से कोई तालख नहीं है कश्मीरी महले से उनका कोई तालख नहीं है, ना वो कश्मीरी महले में आते हैं, कोई भी महले वाला आये गवहाई दे दे, ख्राओं के कहə दे, कि वसीम मेरे घर आते हैं या वसी मिजबी कश्मी महले आते हैं मेरा कोई तालुख नहीं है ना मैं वसी मिजबी से कोई तालुख रखना चाहता हूँ ना मैं ना मेरी माँ ना मेरे भाई ना मेरी बहन कोई तालुखार रखना नहीं चाहता हुई से हमनों नहीं सारा तालुखात उन्से खत्म कर दिया इतना बड़ा गुना है कबीरा उसको कहा जाए उन्हीं ने अलफाज बोले है बाराल पुरान की हफाद़त तो अल्ला करेगा जो बेशक है उसने कहा है इसका कुछ नहीं होगा आप बेफिकर रहिए उसमें से ना एक नुक्ता हटेगा ना एक जबर हटेगा ना जेर हटेगा बाराल पुरान पे हमले बहुत हुए है पहले भी हुए है और आगे भी होंगे लेकिन उसकी हिफाद़त अल्ला करता रहेगा आमीद तो इस वीडियो को अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और हाँ देश और दुनिया की ऐसी ही अलागला खबरों के लिए आप जुड़े रहें न्यूस टैमस 24 के साथ